Hello everyone, welcome to our channel the learning companion. हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ होंगे और अपने बोर्ड एग्जाम्स के लिए अच्छे से तैयारी कर रहे होंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपके टर्म 1 नवंबर दिसंबर के बोर्ड एग्जाम्स पास आ रहे हैं, तो इसी के चलते CBSE ने class 10th term 1 के कंप्लीट date sheet और सर्कुलर रिलीज कर दिया है। इस वीडियो में हम इन्हीं डेट्स को डिस्कस करेंगे और एक प्लान बनाएंगे कि आप अपने एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पहले का टाइम और एग्ज़ाम्स के बीच में जो आपको गैप मिला है उसे कैसे यूटिलाइज कर सकते हो और अपना स्कोर बेटर बना सकते हो। सबसे पहले हम आपके एग्ज़ाम्स के टाइमिंग और एग्ज़ाम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को डिस्कस करते हैं। आपके जो एग्ज़ाम है वो 30 नवंबर से स्टार्ट होंगे। एग्ज़ाम का टाइम सुबह 11:30 बजे रहेगा, जबकि पहले बोर्ड एग्ज़ाम्स का टाइम 10:30 रहता था, पर विंटर्स की वजह से CBSE ने टाइम को चेंज कर दिया है ताकि ये सभी बच्चों के लिए कंफर्टेबल रहे और वो आराम से अपने स्कूल पहुंच पाएं। आपके एग्ज़ाम की ड्यूरेशन 90 मिनट्स रहेगी, that is 1.5 hours, जिसका मतलब ये है कि आपके जो एग्ज़ाम्स हैं वो 11:30 स्टार्ट होंगे एंड 1 PM ख़त्म होंगे। एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पहले आपको 20 मिनट्स दिए जाएंगे जिसमें आप आराम से अपना पेपर रीड कर सकते हो। पहले रीडिंग के लिए 15 मिनट्स ही मिलते थे, पर अब इसको इंक्रीज कर दिया गया है। Now coming to the date sheet of the major subject. First exam आपका सोशल SCIENCE का है जो कि 30 नवंबर को होगा। सेकंड एग्जाम आपका SCIENCE का है जो कि 2 दिसंबर को होगा। 3 दिसंबर को आपका होम SCIENCE का एग्जाम है। 4 दिसंबर को आपका मैथमेटिक्स का एग्जाम है। इसमें mathematics standard and mathematics basic दोनों के एग्जाम 4 दिसंबर के होंगे। जिन्होंने मैथमेटिक्स स्टैंडर्ड चूज किया है वो भी अपना एग्जाम 4 दिसंबर को देंगे और जिन्होंने मैथमेटिक्स बेसिक चूज किया है वो भी अपना एग्जाम 4 दिसंबर को ही देंगे और दोनों के लिए टाइम सेम रहेगा। 8 दिसंबर को आपका कंप्यूटर एप्लीकेशन का एग्जाम होगा। 9 दिसंबर को आपका Hindi course A and Hindi course B का एग्जाम होगा। लास्ट एग्जाम जो है वो आपका 11 दिसंबर को है जो कि इंग्लिश लैंग्वेज एंड लिटरेचर का होगा। आपके एग्जाम को स्टार्ट होने में बहुत ही कम टाइम बचा है, ओनली 15 डेज are left. अब से लेकर एग्जाम स्टार्ट होने तक का टाइम आप सभी के लिए बहुत क्रूशियल है। आप सभी अब अपने दिमाग की बत्ती को जला लो और अपने एग्जाम्स के लिए अच्छे से तैयारी स्टार्ट कर दो। ये ही टाइम है जब आप अपने बोर्ड एग्जाम्स की परसेंटेज को इंक्रीज कर सकते हो।
अगर आप परेशान हैं कि इतना सारा सिलेबस है और टाइम इतना कम, सब मैनेज कैसे होगा, तो don't take stress. अभी हम एक प्लान बनाएंगे जिसमें ये देखेंगे कि आपके एग्जाम्स के बीच में कितने दिन का गैप है और फिर उसके अकॉर्डिंग देखेंगे कि आपको कौन से सब्जेक्ट की तैयारी कब करनी चाहिए। So just follow the plan which I am going to discuss now. First exam जैसे आपको पता है सोशल SCIENCE का है जो 30 नवंबर को होगा। That means आपके पास सिर्फ 27 नवंबर तक का ही टाइम है जिसमें आप बाकी के सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। उसके बाद आपको 27, 28, 29 नवंबर को सिर्फ सोशल SCIENCE की ही तैयारी करनी चाहिए ताकि इससे आप अपने सोशल SCIENCE के मार्क्स अच्छे बना सकते हैं। इसके बाद सेकंड एग्ज़ाम आपका SCIENCE का है जो कि 2 दिसंबर को होगा। सोशल SCIENCE और SCIENCE के बीच में सिर्फ आपके पास 1.5 डेज ही हैं। अगर आप सोच रहे हैं कि ये 1.5 डेज मैंने कैसे काउंट किए हैं, तो हाफ डे आपका 30 नवंबर वाला है, जिस दिन आप सोशल SCIENCE का एग्जाम देकर आएंगे उस दिन आपके पास हाफ डे बचा होगा जिसमें आप SCIENCE की तैयारी कर सकते हैं। बट आपको पता है कि SCIENCE का सिलेबस बहुत वास्ट है और इतने कम टाइम में नहीं तैयार हो सकता, तो आप SCIENCE की जो तैयारी है 27 नवंबर से पहले करके रखें ताकि जो SCIENCE और सोशल SCIENCE के बीच में गैप है उसमें आप सिर्फ रिवीजन करें और इम्पोर्टेंट टॉपिक्स को ही रिवाइज करें। इसके बाद 4 दिसंबर को आपका मैथमेटिक्स का एग्जाम है। SCIENCE एंड मैथमेटिक्स के बीच में भी आपके पास सिर्फ 1.5 डेज का ही टाइम है, तो इसमें भी आपको SCIENCE वाली ही स्ट्रैटेजी अपनानी है कि आप जो MATHS का सिलेबस है 27 नवंबर से पहले कंप्लीट कर लें एंड जो इस गैप के अंदर आप इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज, इंपॉर्टेंट ट्रिक्स और मैथ के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ही करें। इसके बाद 9 दिसंबर को आपका हिंदी का एग्जाम होगा। MATHS और हिंदी के बीच में आपके पास काफ़ी टाइम है, ऑलमोस्ट 4.5 डेज है। इसमें आप हिंदी की तैयारी बड़े आराम से कर सकते हैं एंड हिंदी इजी सब्जेक्ट है जो कि आप बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो आपको 27 नवंबर से हिंदी की तैयारी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इसी गैप के बीच में हिंदी की अपनी अच्छे से तैयारी करें। इसके बाद 11 दिसंबर को आपका इंग्लिश का एग्ज़ाम होगा। हिंदी और इंग्लिश में आपके पास 1.5 डेज का टाइम है। ये भी अगर आपको टाइम कम लगता है इंग्लिश की तैयारी के लिए तो जो MATHS और हिंदी के बीच में आपका गैप है उसमें आप एक दिन इंग्लिश की तैयारी कर सकते हैं। तो ये आपका प्लान है, आप इसके अकॉर्डिंग अपना टाइम टेबल एंड स्ट्रैटेजी बना सकते हो। Also we at the Learning Companion term 1 maths board exam के लिए एक क्रैश कोर्स स्टार्ट करने वाले हैं जिसका एग्जाम आपका 4 दिसंबर को है।
इस कोर्स में हम सारी important tips, tricks and formulas बताएंगे एंड एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस होंगे एमसीक्यू पैटर्न में वो भी डिस्कस करेंगे, जिससे आप इजीली अपने मार्क्स को बूस्ट कर सकते हो और CBSE के न्यू एमसीक्यू पैटर्न का भी अच्छे से फ़ायदा उठा सकते हैं। इस क्रैश कोर्स की मदद से आप 40 आउट ऑफ 40 मार्क्स भी इजीली स्कोर कर सकते हैं। इन्हीं सब बेनिफिट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और हम क्लास 9th and 10th के स्टूडेंट्स को भी पर्सनलाइज्ड गाइडेंस देते हैं। आप हमें मेल कर सकते हैं thelearningcompanion@gmail.com पर और या फिर कमेंट कर सकते हैं इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में। आप हमसे इंस्टाग्राम, फेसबुक और कोरा स्पेस के थ्रू भी कनेक्ट कर सकते हैं। इन सभी के लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। Also please subscribe to our channel and bell icon को ज़रूर प्रेस करें ताकि आप हमारी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन पा पाएँ। Thank you for watching this video.